आज हम बनाएँगे सर्दियों का स्पेशल मिक्स अचार। सर्दी आते ही सबसे पहले सबको यही अचार पसंद आता है, बाकी अचार जो है सब लोग खाना भूल जाते हैं। आज हम इस तरीके से अचार बनाएँगे कि आप उसको एक साल, दो साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। आपका अचार जो है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। आप देख सकते हैं इसमें कितना सुंदर कलर आया है। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसमें कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, मटर, हरी मिर्च। मैंने यहाँ पर सिर्फ गाजर, मूली और ये गोभी लिया है। मैंने तीनों चीज़ों को अच्छे से वॉश करके, छील के और फिर उनको दोबारा से फिर से वॉश करके कट कर लिया है। साइज जो हमारा गाजर मूली का दो इंच है लंबा और डेढ़ इंच है उनका मोटा। गाजर मूली जो है उनको थोड़ा सा मोटा ही रखना है, क्योंकि जब हम इस अचार को धूप में सुखाते हो थोड़ा सा छोटा हो जाता है। मूली और गाजर आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर मूली को थोड़ा ज़्यादा लिया है गाजर के अकॉर्डिंग, और गोभी को थोड़ा बड़ा ही नहीं कट करना है, थोड़ा सा मीडियम साइज रखना है। अब सारे अचार को एक बर्तन में रख लेंगे और उसमें नमक ऐड करेंगे। जितना अचार में नमक चाहिए उससे थोड़ा नमक हमें एक्स्ट्रा ही डालना है। मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच अचार के लिए नमक लिया है। उसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि नमक जो है उसमें अच्छे से नीचे तक मिक्स हो जाए। इस तरीके से नमक लगाकर रखने से जो हमारे अचार की सेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाती है। अभी हम इस अचार को पूरी रात के लिए इसी तरीके से ढककर रख देंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो सारा छूट जाए। आप देख सकते हैं जो अचार है बर्तन में पहले काफ़ी ऊपर तक था, अब काफ़ी नीचे हो गया है, हाफ हो गया है और सारा पानी जो है निकल गया है। अभी हम सारा पानी एक छलनी में डाल देंगे इस अचार को, वो पानी जो है एक्स्ट्रा निकाल लेंगे उसका। इसको हाफ एन आवर के लिए हम इसी तरीके से इसी जाली के ऊपर रख देंगे ताकि इसमें जितना भी पानी है वो सारा निकल जाए। इस तरीके से जो हमारा अचार है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। हाफ एन आवर के बाद जो हमारा पानी है सारा निकल गया इसमें से अचार का। अभी हम एक खुला सा बर्तन लेंगे, आप कोई भी कपड़ा या परात या प्लेट कुछ भी ले सकते हैं। इस तरीके से उसमें फैलाएंगे और इसको हम तीन से चार घंटे की धूप दिखाएंगे। अगर आप धूप नहीं दिखा सकते हैं तो आप इसको हल्का सा गैस स्लो करके कढ़ाई में इसको हल्का सा गर्म कर, कर करके भी इस तरीके से आप अचार डाल सकते हैं। तीन से चार घंटे की धूप दिखाने के बाद आप देख सकते हैं इसमें कोई भी नमी नहीं है। अचार जो हमारा बिल्कुल ड्राई हो गया है। अचार की जो नमी है वो बिल्कुल ख़त्म करनी होती है, वरना जो अचार है वो ख़राब हो जाता है अगर उसमें कहीं पर भी कोई पानी रह जाता है। इस तरीके से वो बिल्कुल सुखा लेंगे उसको। तीन से चार घंटे की धूप इसको काफ़ी होती है, उसमें काफ़ी सूख जाता है। अभी हम इसके लिए इसको मसाला ऐड करेंगे। इस मसाला हम बनाएंगे। सबसे मैंने छोटा सा एक तड़का पैन लिया है, उसमें हम ऐड करेंगे टू स्पून अजवाइन, ये सबसे पहले मैंने राई लिया है, राई से अच्छा टेस्ट आता है इसमें। जो खट्टापन होता है वो राई से ही आता है, छोटे वाली जो राई होती है। और दो स्पून लेंगे इसमें सौंफ और दो स्पून लेंगे हम इसमें अजवाइन। तीनों चीज़ों को जो हमने लिया है सेम क्वांटिटी में लिया है, उनको मिक्स करेंगे हल्का सा मिक्स। गैस को बिल्कुल स्लो रखना है, बहुत ज़्यादा इसको हमें भूनना नहीं है, सिर्फ इतना गर्म करना है इसमें से अच्छी सी एक हल्की हल्की सी खुशबू आने लगे। जब हम मसाले को इस तरीके से गर्म करके उनको हल्का सा भून के जब बनाते हैं, अचार में डालते हैं, तो अचार जो है हमारा ख़राब नहीं होता है। मसाला अगर कच्चा होता है उस मसाले की वजह से भी अचार कभी-कभी ख़राब हो जाता है। अच्छे से गर्म ये भुन गया, खुशबू आने लगी है। हम एक जिसमें चाय बनाने के लिए अदरक कूटते हैं, छोटा सा मामजस्ता उसमें डालेंगे और इसको हल्का सा दरदरा पीस लेंगे। हमें इसे मिक्सी में नहीं करना है क्योंकि मिक्सी में जब पाउडर नहीं बनाना है, हमें इसका हल्का सा मोटा ही रखना है। और उसमें एक दो बार के उसमें ये हो जाता है। और इसको मसाले को अचार में ऐड करेंगे। हल्दी, गरम मसाला, रेड चिली पाउडर और हल्का सा नमक, क्योंकि जो हमारा पानी निकला है उसमें भी हमारा नमक निकल गया है। नमक जो है थोड़ा कम ही डालना है। और इसमें मैंने सरसों का तेल लिया है, उसको गर्म करके ठंडा कर लिया है। उसको पहले पका लिया अच्छे से, फिर उसको ठंडा करके इसमें हम तेल ऐड करेंगे। सरसों का तेल ही इसमें अच्छा होता है, आप मस्टर्ड ऑयल को ही यूज करिए, अचार के लिए वही अच्छा टेस्ट आता है। और उसको अच्छे से मिक्स करिए। अपने हाथ से इसको मिक्स करना है, स्पून से अच्छे से मिक्स नहीं होता है। हाथ को आप अच्छे से पहले से वॉश कर लीजिए और सुखा लीजिए। हाथ हमारा गीला नहीं होना चाहिए, अदरवाइज जो अचार है वो ख़राब हो जाएगा। अचार और मसाले को अच्छे से हाथों से मिक्स करके डालना है ताकि जो जितना भी मसाला है वो अच्छे से चिपक जाए सारे अचार पर, इक्वली चारों तरफ से। एक से दो मिनट का टाइम लेना है इसको मिक्स करने के लिए। इसको दबा हाथों में लेकर दबाते हुए जिस तरीके से आप देख सकते हैं सेम वैसे ही इसको करना है। अभी देख सकते हैं जो हमारा जितना भी मसाला है सारा अचार पर लग गया है अच्छे से, कितना सुंदर कलर आ गया है, अच्छे से मिक्स हो गया। अभी हम एक जार लेंगे, कांच का ही जार लेना है। हमारा जो जार है वो बिल्कुल अच्छे से साफ होना चाहिए और बिल्कुल सूखा होना चाहिए। कांच के अचार में जो अचार ख़राब नहीं होता है। अभी हम इसमें अपना अचार भरेंगे। आप ही सेम इसी तरीके से अपना अचार बनाइए। आप इसको एक साल दो साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। अचार को सुखाना ज़रूरी है और उसको नमक लगाकर रात के लिए रखिए। उससे क्या होता है, हमारा जितना भी अचार के अंदर की जो नमी होती है वो सारी निकल जाती है।
और उसको नीचे से दबा कर रखिए। अगर आप इस तरह के स्पून से नहीं दबाएँगे तो अचार जो है उसमें हवा लग जाएगी, गैप रहेगा तो उससे भी अचार जो हमारा ख़राब हो जाता है। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, हमें लगता है कि इससे कुछ नहीं होता, लेकिन इससे भी अचार ख़राब हो जाता है। इसी तरीके से हम सारा थोड़ा अचार डालेंगे, फिर से उसको स्पून से ऐसे दबाते हुए रखेंगे। पूरा अचार जो हमारा जितना भी है जार में डाल लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख सकते हैं इसमें कितना सुंदर कलर आ गया है। अभी हम इस अचार को दो से तीन दिन तक धूप में रखेंगे। धूप में रखने से इसका और भी टेस्ट बढ़ जाता है और इसकी सेल्फ लाइफ जो होती है वो काफ़ी बढ़ जाती है। आप ये जो अचार ये है, ये एकदम से खाने के लिए बन जाता है। आप इसको चाहे तो अभी भी यूज कर सकते हैं और एक से दो दिन तक धूप में रखने के बाद ये और भी अच्छा हो जाता है। Thanks for watching.